मेरी जिग्यासा शिक्षा प्रणाली को लेकर है जब गुरुकूल पद्दती में हमारे पूर्वज भाषा, व्याकरन, न्यायशास्त्र, चिकिच्चा, भुगोल, खगोल, अस्त्र, सस्त्र, जोतिश जैसे ज्यान को तो धारते ही थे वे पक्षियों की बोली, नक्षत्रों क चाल, पशुओं का व्यावार, पेड़ पोदों की उपयोगिता, एवें मौसम की इस्थिती अनुसार भोचन से स्वास्ति तक की समगर जानकारी प्राप्त कर लेते थे, जबकि आज का सिक्षित ना तो पशुओं को, नहीं पनस्पतियों को, नहीं पक्षियों को ही पहच मेनेजमेंट और नहीं उसे देश के कानुन की समझ है, तो प्रभु मेरा आपसे निवेदन ये है कि क्रपया इस महति दिशा में मात दशन देगर सिक्षा में वो गुनात्मक परिवर्तन कर, जिससे संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास हो और पुना हम महसूस करें कि विद त्या ददाती विनेयम चरित्र हो रहा है, प्रभु जब हम देववानी संस्क्रत बोलते थे तब हमारे पूरवच देवतुली होते थे, वियाकरान मात्रा पिंगल से सम्रद्ध हिंदी बोलने वाले मनिशी तुली होते थे, परन्तु आज की चरित्र हिंता और विदेशी भाशा का वर्ता प्रयोग में क्या कोई सही योग है, क्रपिया मेरी स्टीज का योग की उपचार करें। इस विशाय में मैंने अनिक बार मारदसन दिया, आपकी आपने जो बाते उठाई बहुत गंभीर है, और सारे देश के लोगों को इन मुद्दों पर गंभीरता से बिचार करने की आवशकता और अपिक्षा है, आपकी बात को तो मैं एक ही वाक्य में समेठता हूं, पहले स सिक्षा मिलती थी, अब डिगरी मिलती है, जब सिक्षा मिलती थी तो हम बहुत कुछ सीखते थे और परिपक को हो जाते थे, जीवन बहुआर में हमें कहीं कुछ सोचना नहीं पड़ता था, अब लंबी चौनी डिगरीया मिलती है, बड़ी बड़ी उनको देखते रहते है पर वो डिगरी लेकर के भी आज में भूकों मरने की नौबत पाता है बस्तुता हमारे हैं कोशल और दक्षता इस पर बहुत फोकस किया गया है इसका विकाश होना चाहिए सिख्षा का यहीं मक्षद है डिगरी किसी काम का नहीं हमारा विकाश होना चाहिए और बौधिक के साथ साथ नेतिक चारित्रिक और भावनात्मग विकाश में हो आज बौधिक विकाश भी केवल उपर उपर हो रहा है जिवन वहवार से जुड़ी वतें नहीं आ रही इसके दुस्परणाम है अब ये चुकी अंग्रेजों की सिक्षानीती का अनुकरन लगातार चल रहा है अब राष्टवाद के नाम पर सरकार बनी है अगर ये सरकार सचे अर्थों में राष्टवाद को वढ़ावा देना चाहती है तो मैं तो यही चाहूंगा सबसे पहले सिक्षानीती पर सुधाद करें मैं काली के उस सिक्षानीती की पुरा समिक्षा करके सिक्षानीती में बदलाव लाए और उसमें उन सारे तत्तों का समयोजन किया जाए पुरानी जितनी भी कम्याती उसे दूर करे और आज की जितनी अच्छाईयां उनको समाविष्ट करके एक ऐसा समलवीत रूप बनाए जिस से भारत फिर से सोने की चिलियां बन सके